मैं तो एक फार आफ प्लेस पे रह रहा हूँ गंटामला बारामला से 12 किलो मीटर से वे तो जब मुझे चोड़े चोड़े बच्चे हैं मेरे इनको सुकूल छोड़ना पड़ता है गाडी का यहीं फाइदा था मेरे लिए कि इनको मैं इन टाइम सुकूल पे छोड़ लाइसेनस नहीं होगी तो उस उसमें भी मुझे प्राब्लिम फ्येस करनी पड़ती है मेरे बज़रक माबाप हैं डाक्टर के पास को भी लेना होगा एपॉइंट में डाक्टर के पास होती है बिनागाडी के में नहीं निकल सकता हूँ, मुझे हर दिन हायर करनी पर चीए, अपना वीकल होने के वावजूद भी, तो मैंने का अगर इसका रिसीप भी नहीं मिलता है मुझे, तो यह तो सरासर रिशुत हुआ, वाला आप कुछ भी नाम इसको दीजिए, इसके बगेर आपको लैसनेस नहीं मिलेगी. हमें बहुत बहुत शुक्र गजारू आपको, यह परस्नली वहाँ पर गए, उस आफिसर के साथ उसे मिले, और जब उसको यह पता चला कि नहीं यह इशु जो हायलाइट हुआ हुआ है, उन्होंने परस्नली मुझे काल की, मुझे फोन किया, मेरा नमबर वहाँ पर था, नाव महीने के बाद जब मैं वहाँ उस आपस पर गया, हैरानी की बात यह है, जो लाइसनों जी साड़े तीन महीने तक नहीं मिली, वो सिर्फ पांस मिनट के अंदर-अंदर उसने मेरी पूरा बायो डाटा यह वहाँ पे लिया, फीड किया, पांस मिनट के अंदर-अंदर कंप्यूटराइज लाइसनों जी आप देख सकते हो, यह मुझे जो है, उसी जो है, जो है।